तो आप एक बजट में laptop ढूंढ रहे हो ऑफिस के लिए या फिर आप स्टडी पर्पस के लिए लेना चाहते हो, होम एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए लेना चाहते हो, तो यहाँ पर आपको क्या चाहिए? आप सोचे हो मुझे एक एल्यूमिनियम बॉडी चाहिए, रैम अच्छी खासी होनी चाहिए, उसके बाद एसएसडी चाहिए, डिस्प्ले शानदार हो और यहाँ पे बैटरी लाइफ भी मुझे बहुत ज़्यादा बेहतरीन मिले। तो यहाँ पर आज हम लोग बात करेंगे infinix laptop के बारे में। तो infinix का X1 series previously launch हुआ था और इस बार जो है उनका स्लिम सीरीज भी लॉन्च हो चुका है। तो उसी के ऊपर बात करेंगे, क्या ये वर्थ it है, क्या आपको लेना चाहिए, क्या ये वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करता है आपको जितने भी प्राइस में ये आता है। तो सब कुछ इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, जानेंगे फुल इन डेप्थ पे। तो चलिए किक स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं Fresh Updates. अगर मेरा कंटेंट अच्छा लगे तो देख लो पहले, अच्छा लगे तब जाके लाइक सब्सक्राइब वगैरह करना। बट एक चीज करना, टेलीग्राम ग्रुप जाके ज्वाइन करना, वहाँ पे अमेजिंग डील्स वगैरह शेयर करता हूँ जो आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। तो अभी चल रहा है 2022, अगर रिवाइंड करते हैं टाइम को तो यहाँ पे infinix ने अपना जो है पुराना laptop जो X1 सीरीज लॉन्च किया था वो लॉन्च किया था यहाँ पे टेन जनरेशन प्रोसेसर के साथ, और इस बार ट्वेल्थ जनरेशन ना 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 फिर से वो टेन जनरेशन प्रोसेसर के साथ ही लॉन्च हुआ है, बट ऑन ए बजट आपको जो है बहुत ही वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड कर रहा है। तो चलिए अभी देखते हैं कौन से कौन से मॉडल्स infinix ने इस बार लॉन्च किया है। तीन मॉडल्स अलग अलग देखने को मिलेगी, i3, i5 और i7 के साथ, जो कि टेन जनरेशन के प्रोसेसर है। प्रोसेसर की डिटेल्स में बाद में एक एक laptop की आपको बताऊंगा। तो फर्स्ट हम लोग देखते हैं इस laptop की प्राइस सेगमेंट क्या है। तो दोस्तों ये थर्टी थाउजेंड से लेकर फिफ्टी थाउजेंड के बजट में आपको देखने को मिलेगा। जो फर्स्ट बेस मॉडल है वो आता है i3 की टेन जनरेशन प्रोसेसर के साथ, एट जीबी का रैम मिलता है, टू फिफ्टी सिक्स जीबी की स्टोरेज के साथ आती है। इसका प्राइस twenty nine thousand nine hundred ninety रखा गया है। i3 का जो eight GB plus five twelve GB का वेरिएंट है ये आपको thirty two thousand nine hundred ninety देखने को मिलेगा। उसके बाद आई फाइव के मॉडल की बात करें तो यहाँ पे दो वेरिएंट है, दोनों के दोनों में आप लोगों को पाँच सौ बारह जीबी की एस एस डी मिलेगी और साथ ही साथ यहाँ पे एट जीबी और सिक्सटीन जीबी का मॉडल है। एट जीबी का प्राइस रखा है thirty nine thousand nine hundred ninety और जो सिक्सटीन जीबी का मॉडल है ये forty four thousand nine hundred ninety रखी गई है। अगर आई सेवन की बात करें जो कि टॉप मॉडल है इस लाइनअप की, वो आता है दोस्तों सोलह जीबी रैम के साथ और पाँच सौ बारह जीबी का वेरिएंट है और इसका प्राइस फिफ्टी थाउजेंड रखा गया है। तो ये सारे जो है ना आपको अलग अलग मॉडल्स देखने को। तो कलर वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पे आप लोगों को चार अलग अलग कलर वेरिएंट देखने को मिल जाएंगे। एक तो यहाँ पे ग्रे कलर में आएगा, एक ब्लू कलर में, उसके बाद नोबल रेड और अरोरा ग्रीन। ये चार आप लोग को अलग अलग कलर्स मिलेगी जिससे आपको सिलेक्ट करना है तो आसानी से यहाँ से सिलेक्ट कर पाओगे। तो infinix की स्लिम सीरीज के अंदर हमें जो है क्या कॉमन स्पेसिफिकेशन देखने को मिलती है। फर्स्ट चीज यहाँ पे इसकी वेट और थिकनेस। वेट और थिकनेस की बात करें बहुत ही लाइट वेट है, 1.24 केजीज के आसपास इसकी वेट है। और थिकनेस की बात करें ये 14.8 mm की थिकनेस के साथ आता है, बहुत ही पतला और आप लोग को हल्का laptop देखने को मिलेगा। सोने पे सुहागा, यहाँ पे सारे laptop जो है यहाँ पे एल्यूमिनियम मेटल बॉडी के साथ आता है, तो आपको जो है एकदम प्रीमियम फील आने वाला है। चाहे लो बजट का लो, हाई बजट का लो, आप लोग को जो है ना सेम यहाँ पे चैसिस में देखने को मिलता है laptop, जो कि बहुत सही है। उसके बाद मेन हाईलाइटिंग फीचर जो है वो है डिस्प्ले। डिस्प्ले देखो यार बहुत ही अमेजिंग है। अगर आप लोग फोटो रिलेटेड काम करते हो, आपको एक्यूरेट कलर चाहिए था, आप जो है बहुत ही ज्यादा मूवीज वगैरह वॉच करते हो, आपको कलर एक्यूरेट प्रोजेक्ट के साथ काम करना, ये सारे काम अगर आप लोग करते हो ना तो ये डिस्प्ले आता है विद hundred percent S R G B, जहां पे कलर रिप्रोडक्शन अमेजिंग होने वाला है। अगर आप लोग इसको बाई करते हो तो ये आप लोगों को nineteen twenty by ten eighty P की रिजोल्यूशन के साथ full H D I P S display आपको मिल जाएगी, सिक्सटी हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ आता है और यहाँ पे आपको बेहतरीन कलर रिप्रोडक्शन दिलवा देगा। तो आप जो है एंटरटेनमेंट रिलेटेड टास्क में कुछ भी इशू नहीं, फोटो एडिटिंग करते हो तो आपको जो एग्जैक्ट कलर ये दिखाई देगा और बहुत ही सही आप लोग को यहाँ पे डिस्प्ले मिल जाती है, जो कि 14 इंच साइज की एक डिस्प्ले है। तो कॉम्पैक्ट साइज में बेहतरीन डिस्प्ले के साथ ये वाला laptop सारे मॉडल्स के साथ 14 इंच का वर्जन ही आता है। यहाँ पे कोई भी 15.6 इंच का वर्जन उन लोगों ने अनाउंस नहीं किया, तो ये चीज है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे रैम की और स्टोरेज की। तो रैम की बात करें तो ये जो रैम है ये L P D D R four X की आप लोगों को रैम मिलेगी, जो कि four two double three megahertz की यहाँ पे फ्रीक्वेंसी के साथ आता है। तो आप लोग को डुअल चैनल फास्ट परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि बहुत सही है। यहाँ पे अलग अलग वेरिएंट आपको मिलेगी, अप टू सिक्सटीन जीबी तक का मॉडल यहाँ पे मिलता है। कोई भी रैम अपग्रेड आप एडिशनल नहीं कर सकते। अलॉन्ग विद that SSD की बात करें, पीसीआई 3.0 की आप लोग को यहाँ पे एसएसडी मिल जाएगी, जो कि आप लोग को फास्ट परफॉर्मेंस यहाँ पे दिलवा देगा। टू फिफ्टी सिक्स जीबी और फाइव ट्वेल्व जीबी दो अलग अलग वेरिएंट्स में आप इसको खरीद सकते हो। एक्सपांड करना है तो यहाँ पे कोई अलग स्लॉट वगैरह नहीं है जहाँ पे एक्सपांड कर सकते हो, बट आप एडिशनल जो है एचडीडी लगा के या फिर एडिशनल एक्सटर्नल एसएसडी लगा के उसको आसानी से यूज कर सकते हो वाया यूएसबी और यहाँ पे टाइप सी आप लोग को पोर्ट मिलता है, वहां से भी आप लोग चाहे तो एक्सेस कर सकते हो। उसके बाद बात करते हैं कीबोर्ड की। तो कीबोर्ड देखो यार, यहाँ पे कीबोर्ड में भी कमी नहीं है। यहाँ पे अगर आप लोग लो लिट कंडीशन में यूज करना चाहते हो तो आता है ये बैकलिट कीबोर्ड के साथ, तो उसमें भी आप लोग को कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। जब भी आप लोग लो लिट कंडीशन में टाइप वगैरह करोगे तो उसका भी एक्सपीरियंस आप लोग को अच्छा देखने को मिलेगा। उसको ट्रैक पैड की बात करें तो ट्रैक पैड भी यहाँ पे आप लोग को अच्छी खासी बड़े साइज की आप लोग को ट्रैक पैड मिल जाती है, जो कि आप लोग यूज करना है तो आसानी से कर पाओगे। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे बैटरी लाइफ की, तो बैटरी देखो यार, प्रीवियस वर्जन में 55 वाट आवर की बैटरी लाइफ थी, यहाँ पे आपको जो है ना 50 वाट आवर की बैटरी लाइफ मिलती है, तो थोड़ा डाउनग्रेड है। बट यहाँ पे आपको 65 वाट की फास्ट चार्जिंग फैसिलिटी मिल जाती है, जिसकी मदद से आप लोग आसानी से इस laptop को बहुत ही फास्ट चार्ज कर सकते हो। ये टाइप सी चार्जिंग सपोर्ट करता है, साथ ही साथ यहाँ पे अडाप्टर जो है वो 65 वाट की टाइप सी का ही अडाप्टर आपको मिलेगा, जिसकी मदद से ये laptop आसानी से आप चार्ज करके यूज कर सकते हो। क्लेम कर रहा है कि लगभग आठ घंटे तक आप लोग को बैटरी लाइफ आसानी से दे देगा ऑन नॉर्मल यूसेज, जो कि आप लोग आसानी से फुल डे आप इस laptop को कहीं भी यूज करना है तो कर सकते हो। और फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है तो झटपट चार्ज करके भी उसको यूज कर सकते हो। उसके बाद एडिशनल फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे फर्स्ट है वेबकैम। वेबकैम की बात करें तो ये एक एच डी वेबकैम आपको मिलती है, सेवन ट्वेंटी थर्टी एफ पी एस की वो वेबकैम मिलेगी। बट यहाँ पे आप लोगों को डुअल फ्लैश की टेक्नोलॉजी मिलती है, जिसकी मदद से आपको सामने के साइड में दो अलग अलग फ्लैश लाइट्स देखने को मिलेगी, जो कि आप लोग टर्न ऑन करोगे तो आपकी फेस लिटअप होगी, तो उससे आपको जो एनहांस्ड यहाँ पे वीडियो कॉलिंग एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे ऑडियो में जो अनाउंसमेंट की गई है, अनाउंसमेंट क्या है, यहाँ पे डीटीएस ऑडियो का सपोर्ट आप लोगों को मिल जाएगा। चाहे आप लोग थ्री पॉइंट फाइव एम से यहाँ पे यूज करना चाहते हो, कोई भी ऑडियो डिवाइस को कनेक्ट करते हो तो आपको इमर्सिव ऑडियो एक्सपीरियंस इस वाले डिवाइस के अंदर देखने को मिलेगा। स्पीकर क्वालिटी भी इसकी बहुत ज्यादा इंप्रूव की गई है और यहाँ पर आपको जो अच्छा ऑडियो क्वालिटी वाया स्पीकर भी मिल जाएगा। उसके बाद पोर्ट्स की बात करें तो यहाँ पे एक आप लोग को USB C charging port plus data transfer आप लोग को वहां पे देखने को मिलेगी। दूसरी पोर्ट जो है एक सिर्फ आप लोग को डेटा ट्रांसफर के लिए एक टाइप सी का पोर्ट दिया गया है, एक आप लोग को यूएसबी थ्री पॉइंट ओ की आप लोग को टाइप ए का एक पोर्ट मिल जाता है, along with that H D M I one point four का एक पोर्ट मिलता है, एक एस डी कार्ड की डेडिकेटेड स्लॉट है, उसके बाद एक थ्री पॉइंट फाइव एम की हेडसेट की ऑडियो कॉम्बो जैक आप लोग को मिल जाती है, जिसकी मदद से कोई भी ऑडियो इक्विपमेंट्स आपको कनेक्ट करना है वाया थ्री पॉइंट फाइव एम जैक, तो वो भी फैसिलिटी है, तो वो आप कर सकते हो। सॉफ्टवेयर की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर आप लोग को विंडोज इलेवन होम देखने को मिल जाती है, अलॉन्ग विद that यहाँ पे कोई भी एम एस ऑफिस वगैरह देखने को आपको नहीं मिलता है, तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखें। तो यहाँ पे सारी चीजें मैंने बात कर ली, तो अभी डायरेक्टली जंप करते हैं प्रोसेसर पे। तो प्रोसेसर यहाँ पे क्या क्या यूज किया गया है, तो फर्स्ट यहाँ पे i three variant की बात करें तो इसका मॉडल नंबर जो है I three one zero zero five G one की प्रोसेसर है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कोर्स की तो यहाँ पे दो कोर और चार थ्रेड के साथ आता है। यहाँ पे टर्बो फ्रीक्वेंसी जो है अप टू थ्री पॉइंट फोर्टी गीगाहर्ट्ज तक आप लोग को देखने को मिल जाती है। और ये वाला जो है ना प्रोसेसर टेन एन एम के ऊपर बेस्ड है, ये क्वार्टर थ्री ऑफ 2029 जो है ये रिलीज हुआ था। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो आई फाइव की वेरिएंट की, तो उसका मॉडल नंबर जो है ये है I five ten thirty five G one. यहाँ पे भी आप लोग को दोस्तों चार कोर और आठ थ्रेड देखने को मिलता है, जो कि नॉर्मल आप लोग को आई फाइव की वेरिएंट के अंदर मिलता है। यहाँ पे मैक्स टर्बो आप लोग को थ्री पॉइंट सिक्सटी गीगाहर्ट्ज तक मिल जाती है। और यहाँ पर जो ये लॉन्च हुआ था ये भी दोस्तों क्वार्टर थ्री ऑफ 2019 लॉन्च हुआ था और ये टेन एन एम का एक प्रोसेसर है, तो थोड़ा पुराना प्रोसेसर आप लोगों को यहाँ पे मिलता है। उसके बाद यहाँ पे अगर एक्स वन के आई सेवन की वर्जन की बात करें तो यहाँ पर इंटेल की तरफ से I seven ten sixty five G seven का यहाँ पे प्रोसेसर यूज किया गया, जो कि टेन एन एम की प्रोसेसर है। सेम आप लोगों को क्वार्टर थ्री ऑफ 2019 यहाँ पे ये लॉन्च हुआ था और यहाँ पर भी आप लोगों को चार कोर और आठ थ्रेड मिलती है और इसका जो है मैक्सिमम टर्बो फ्रीक्वेंसी जो है थ्री पॉइंट नाइनटी गीगाहर्ट्ज तक जाता है। तो यहाँ पर सारे के सारे प्रोसेसर थोड़ी पुरानी जनरेशन की मिलती है, बट जो प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो है वो आप लोग को ठीक ठाक ही यहाँ पे प्रोवाइड कर देता है। क्या क्या चीजें हैं जो इस laptop को परफेक्ट बनाता है जो आप ले सकते हो। फर्स्ट चीज यहाँ पे फुल्ली एल्यूमिनियम बॉडी आप लोग को देखने को मिल जाती है, बहुत ही बेहतरीन सॉलिड क्वालिटी की यहाँ पे डिजाइन भी दी गई है। दूसरी चीज इसकी डिस्प्ले, डिस्प्ले इसकी अमेजिंग है। तीसरी चीज यहाँ पे आपको जो है बैकलिट कीबोर्ड भी देखने को मिल जाता है ऑन ए बजट laptop, जो कि बहुत सही है। उसके बाद यहाँ पे फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी आप लोग को मिल जाता है, बैटरी लाइफ आपको अमेजिंग मिलेगी। तो मेन चीज आती है वारंटी का इशू, यहाँ पे कस्टमर सर्विस कैसी है infinix की। तो देखो यार कस्टमर सर्विस के लिए यहाँ पर उन लोगों ने डायरेक्टली ये चीज़ कहा है, आप लोग कहीं भी पैन इंडिया में रहते हो, किसी भी टाउन में हो, सिटी में हो, तो वहाँ पे टेक्नीशियन खुद विजिट करके जो है आपका प्रॉब्लम सॉल्व कर देंगे। आपको एक टोल फ्री नंबर दिखाई दे रहा होगा, उस टोल फ्री नंबर पे आप कॉल करके जो infinix की वारंटी जो है क्लेम कर सकते हो। और यहाँ पे आपको कोई भी चार्ज वगैरह पे करने की जरूरत नहीं, एक साल की वारंटी के अंदर अगर कुछ भी प्रॉब्लम आप फेस करते हो आप डायरेक्टली उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा सही है, आप कहीं से भी हो, आसाम से हो, नॉर्थ ईस्ट से हो या फिर किसी भी रिमोट एरिया से आप बिलोंग करते हो तो वहाँ पर भी कस्टमर सर्विस आप लोग को मिल जाएगा एज पर infinix. आप लोग को और डिटेल्स में जानना है तो उनके जो टोल फ्री नंबर है वहाँ पे कॉल करके भी आप सारे इन्फॉर्मेशन गैदर कर सकते हो। तो अभी फाइनल कंक्लूजन की बात करते हैं, क्या ये laptop लेना चाहिए। तो देखो यार, अगर आपका नीड है कि आप जो है सिर्फ ऑफिस एप्लीकेशन यूज करते हो या फिर आप जो है इंटरनेट ब्राउज करते हो या फिर आप थोड़े बहुत प्रोग्रामिंग कर लेते हो या फिर आपको जो है यहाँ पे एंटरटेनमेंट पर्पज के लिए लेना है या फिर जो वीडियो कॉलिंग वगैरह करते हो उसके लिए लेना है, तो ये laptop बहुत ज़्यादा सही पिक होगा।
On a budget. But यहाँ पे बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स हैं जो यहाँ पे आपको कंफ्यूज कर सकता है, जैसे कि आसूस है, एमएसआई है, लेनोवो की laptop कह लीजिए, एचपी की laptop कह लीजिए, तो बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स हैं, तो उनको आप कैसे यहाँ पे अवॉइड कर सकते हो। बट यहाँ पे प्राइस टू परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पे जो प्राइस में ये बिल्ड क्वालिटी और जो सीपीयू वगैरह प्रोवाइड कर रहा है ये सफिशिएंट है for office and other task जो मैंने आप लोगों को कहा। बट अगर आप लोग एक प्रोग्रामिंग laptop ढूंढ रहे थे जो कि आप लोग हाई लेवल प्रोग्रामिंग करोगे इन फ्यूचर, तो ये laptop अवॉइड करना। You go with other brand जहाँ पे आप लोग को नई प्रोसेसर देखने को मिलती है। तो यहाँ पे जितने भी प्रोसेसर Infinix ने यूज किए ये सारे जो है ना क्वार्टर थ्री ऑफ 2019 लॉन्च किया था। अगर नए प्रोसेसर के साथ जाते हो तो आपके लिए इन फ्यूचर बेटर होगा। तो यहाँ पे अगर आपका बजट अलाउ करता है कि 50,000 या फिर 45,000 के ऊपर आप ले रहे हो तब ये laptop आप अवॉइड कर सकते हो। अलग ब्रांड्स के साथ जाओ, बिल्ड क्वालिटी हाँ ऑब्वियसली इस जैसा प्रीमियम नहीं मिलेगा, बट आप लोग को परफॉर्मेंस अच्छी मिलेगी। अलॉन्ग विद that आप लोग को यहाँ पे फर्दर अपग्रेड ऑप्शन भी मिल जाएगा, चाहे एसएसडी हो एचडीडी हो, सब कुछ आप अपग्रेड कर सकते हो। बट अगर बजट में laptop को ढूंढ रहे थे प्रीमियम laptop, then Infinix का ये laptop बहुत सही laptop है for office task and other minimal purpose. तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर कर देना, और कुछ भी कमेंट है सुझाव है तो नीचे कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, जाके टाइप करो। और एक चीज रिक्वेस्ट है यार, एक लाइक और कमेंट कर ही देना। एल्गोरिथम चाहता है कि लाइक और कमेंट आप करें ताकि ये वीडियो जो है दूसरों को रिकमेंड यूट्यूब खुद करे, ताकि मेरा जो है थोड़ा व्यूज बढ़े और मैं अच्छे अच्छे कंटेंट आप लोग के लिए ले पाऊँ। तो इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay alert, stay safe and bye bye.